पेज नंबर टू पे आप देखो साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन में आपको एग्जाम्पल नंबर वन, ये जो एग्जाम्पल नंबर वन दिया है उसमें दो मेथड दिए हैं, दो के दोनों मेथड आपको इस सिलेबस में डिलीट किए गए हैं, जो बोर्ड एग्जाम में नहीं आएगा। हाँ, फिलहाल आप खुद से सॉल्व कर सकते हो, बट ये बोर्ड एग्जाम में नहीं आने वाला है, इसको आप डिलीट कर सकते हो। ओके, देन पेज नंबर टू के बाद आपको आना है पेज नंबर थ्री पे। पेज नंबर थ्री पे आप देखो तो आपको example number two, example number two आपको कट कर लेना है, एग्जाम्पल नंबर टू नहीं आने वाला है। ओके, यहाँ से आपको एग्जाम्पल नंबर टू कट करना है। देन आपको एग्जाम्पल नंबर थ्री को टच नहीं करना है, ये आएगा आपको, इसको कट नहीं करना है, एग्जाम्पल नंबर थ्री आने वाला है। Okay, now come to the next page. Three के बाद आपको आना है पेज नंबर फोर पे, और पेज नंबर फोर पे आपको दिख रहा है प्रैक्टिस सेट वन पॉइंट वन। इस प्रैक्टिस सेट वन पॉइंट वन में आपको ये जो पहली एक्टिविटी दिख रही है बच्चों, ये पहली एक्टिविटी आपको कट कर लेना है, ये सिलेबस से रिड्यूस किया गया है इसको। ओके, देन आपको इसके बाद आना है पेज नंबर फाइव पे। जब आप पेज नंबर फाइव पे जाओगे बच्चों, ये आपका पेज नंबर फाइव है। इस पेज नंबर फाइव में आपको क्वेश्चन नंबर टू दिख रहा होगा। इस क्वेश्चन नंबर टू के अंदर एट सब क्वेश्चन है, जिसमें आपको one two six, one two six question को क्या कर लेना है, वन टू सिक्स क्वेश्चन को कट कर लेना है। ये सिलेबस से आपको एलिमिनेट कर दिए गए, ये ओमिट है। ओके, देन क्वेश्चन नंबर फाइव के बाद आपको डायरेक्टली आना है पेज नंबर सिक्सटीन पे। किस पे आना है आपको, पेज नंबर सिक्सटीन पे आना है। ओके, पेज नंबर सिक्सटीन पे जब आप आओगे तो आपको यहाँ पे एक्टिविटी दिखेगा। इस एक्टिविटी को आपको क्या करना है, डिलीट करना है। इस एक्टिविटी को आपको ऐड नहीं करना है अपने सिलेबस में। ये जितने भी सिलेबस आपको डिलीट करने के लिए दिए गए हैं, ये आप सेल्फ स्टडी खुद से कर सकते हो, बट वो बोर्ड एग्जाम में नहीं आने वाला है। देन आपको सिक्सटीन के बाद आना है नेक्स्ट पेज पे। सिक्सटीन के बाद आपको नेक्स्ट पेज पे आना है, जो कि पेज नंबर है सेवनटीन, और सेवनटीन आपको फुल पेज एलिमिनेट करना है, फुल पेज आपको कट कर लेना है, इसमें से एक क्वेश्चंस नहीं आएंगे। सेवनटीन के बाद आपको एटीन जो फुल पेज दिखा रहा है, एटीन जो फुल पेज है वो भी आपको क्या करना है, कट कर लेना है। एटीन नंबर पेज भी नहीं आएगा। देन आपको आना है पेज नंबर नाइनटीन पे। पेज नंबर नाइनटीन, नाइनटीन पे आप देखो तो एक आपको एक्टिविटी दिख रही है, वो एक्टिविटी भी कट करना है। साथ में प्रैक्टिस सेट वन पॉइंट फोर का ये जो पूरा प्रैक्टिस सेट है वो भी सिलेबस से डिलीट किया गया है, तो वो भी वन पॉइंट फोर भी नहीं आने वाला है। ओके, देन इतना कट करने के बाद आपको आगे चलना है पेज नंबर ट्वेंटी एट पे। कौन से पेज पे आना है नाइनटीन के बाद? आपको नाइनटीन के बाद आना है पेज नंबर ट्वेंटी एट पर। तो सब लोग पेज नंबर ट्वेंटी एट पर आ जाएंगे।
पेज नंबर ट्वेंटी एट पे जब आप आओगे तो आपको ये क्वेश्चन नंबर सिक्स दिख रहा होगा। ओके, ये पेज नंबर ट्वेंटी एट है। पेज नंबर ट्वेंटी एट में आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर जितने भी पेज नंबर ट्वेंटी एट है, पेज नंबर ट्वेंटी एट में जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है उसके सारे सब क्वेश्चन को आपको कट कर लेना है। इसमें से आ, कोई क्वेश्चन भी नहीं आने वाला है। और उसके बाद आपको नेक्स्ट पेज पे आना है। नेक्स्ट पेज जो आपका रहेगा वो रहेगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन का पेज नंबर थर्टी सेवन। तो सब लोगों को पेज नंबर थर्टी सेवन पे आना है। सो पेज नंबर थर्टी सेवन में आप देख लो क्या क्या रिडक्शन है। पेज नंबर थर्टी सेवन में जो सबसे बड़ा रिडक्शन है वो यही है। और ये सब बच्चों के लिए गुड न्यूज़ भी है कि completing square method, completing square method को syllabus से रिड्यूस कर दिया गया, उसे हटा दिया गया है। तो कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड आपको नहीं पढ़ना है। तो कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड अगर थर्टी सेवन पे है तो उसके जो क्वेश्चन थर्टी एट पे है तो आपको थर्टी एट पेज भी फुल पेज एलिमिनेट कर लेना है, उसे कट कर देना है। थर्टी एट के बाद जो आपका प्रैक्टिस सेट टू पॉइंट थ्री है, प्रैक्टिस सेट टू पॉइंट थ्री भी नहीं आने वाला है। ओके, हाँ, प्रैक्टिस सेट टू पॉइंट थ्री तक आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट जो फार्मूला मेथड है वो syllabus में इंक्लूड है, वो आएगा। तो फार्मूला मेथड के साथ आपको कुछ भी नहीं करना है, फार्मूला मेथड आपका आने वाला है। ओके, देन आप आगे बढ़ेंगे। इसके बाद जो पेज आपको कट करना है वो है page number forty two. Page number forty two का ये जो सम है आपको उसे कट कर लेना है। ये फुल पेज आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट पेज पे हम लोग आएंगे। नेक्स्ट पेज पे आपको दिख रहा होगा, नेक्स्ट पेज पे आपको दिख रहा होगा कि ये जो फैक्टराइजेशन है, फैक्टराइजेशन तो आएगा बट कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड ये आपको कट कर लेना है। ये कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड इसमें नहीं आने वाला है। तो कंप्लीटिंग स्क्वायर बेसिकली syllabus से उन लोगों ने हटा दिया है। ओके, तो थर्टी एट का भी जो पूरा पेज है, सॉरी हम लोग कौन से पेज पे थे, पेज नंबर फोर्टी थ्री। देन आपको पेज नंबर फोर्टी सिक्स पे आना है। किस पे आना है? पेज नंबर फोर्टी सिक्स पे आना है सबको। तो चलिए हम लोग पेज नंबर फोर्टी सिक्स पे चलते हैं। ये आपका पेज नंबर फोर्टी सिक्स है और इस पेज नंबर फोर्टी सिक्स में आपको कौन से टॉपिक को कट करना है, यहाँ पे हेडिंग दिया गया है the relation between the roots of the quadratic equation and coefficient. इस पेज को आपको क्या करना है, कंप्लीटली पूरे पेज को डिलीट कर देना है। ये syllabus से रिमूव हो चुका है ऑलरेडी। तो फोर्टी सिक्स के बाद आपको नेक्स्ट पेज पे जाना है, जो पेज कौन सा है, forty seven. Forty seven full page भी आपको क्या करना है, डिलीट कर देना है। नाउ उसके बाद आपको नेक्स्ट पेज पे चलना है फोर्टी सेवन के बाद।
आपको 49 पेज पे आना है। 47 के बाद आपको 49 पेज पे आना है। तो 49 पेज पे आपको दिख रहा होगा लेट्स रिमेंबर। लेट्स रिमेंबर वाले में जो आपको दूसरा, तीसरा और चौथा पॉइंट दिख रहा है, वो तीनों पॉइंट को आपको रिमूव कर देना है। इस सिलेबस से रिमूव हो चुका है अभी फिलहाल के लिए। देन आपको आना है डायरेक्टली पेज नंबर 50 पे। 49 में एक चेंजेस और है कि ये जो एक्टिविटी है प्रैक्टिस सेट 2.5 में जो एक्टिविटी नंबर 3 है, इसे आपको कट करना है। देन आपको आना है पेज नंबर 50 पे। पेज नंबर 50 पे आपको दो क्वेश्चन को कट करना है। मैं आपको पेज नंबर दिखा देता हूँ। ये पेज नंबर आपका फिफ्टी फिफ्टी है, ठीक है। इस पेज नंबर 50 में आपको जो चीज़ कट करनी है वो आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा। Question number five and six, question number five and six को आपको रिमूव कर देना है। ओके, देन आपको आना है पेज नंबर 53 पे। उसके बाद सबको आना है पेज नंबर 53 पे। पेज नंबर 53 पे जो प्रैक्टिस सेट है आपका, प्रॉब्लम सेट टू, प्रॉब्लम सेट टू का क्वेश्चन नंबर कौन सा करना है वो चीज़ देखना है। प्रॉब्लम सेट टू का क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो टॉप क्वेश्चन आपको डिलीट करना है वो प्रॉब्लम सेट टू का क्वेश्चन नंबर सिक्स है जो यहाँ से डिलीट हुआ है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पार्ट पे चलना है। 53 के बाद आपको 54 पे आना है। 54 पे जो क्वेश्चन आपको डिलीट करना है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था बट इसको सिलेबस से भी डिलीट किया गया है। क्वेश्चन नंबर टेन को डिलीट किया गया है, ये 54 पेज पे है। उसके बाद अगर आप सोचोगे कि नेक्स्ट लेसन में, तो नेक्स्ट लेसन में जो कंप्लीट लेसन है अरिथमेटिक प्रोग्रेशन का, उसको कोई भी उसके साथ छेड़खानी नहीं की गई है, वो पूरा पूरा सिलेबस आने वाला है, ठीक है। और प्रोबेबिलिटी भी, जो अगर आप प्रोबेबिलिटी की बात करो तो प्रोबेबिलिटी भी पूरा का पूरा आने वाला है। तो आपको अरिथमेटिक प्रोग्रेशन और प्रोबेबिलिटी दोनों टॉपिक के साथ कोई भी छेड़खानी नहीं करनी है, वो दोनों टॉपिक आपके पास आने वाले हैं। इसके बाद आपको डायरेक्टली आना है पेज नंबर 94 पर। इसके बाद सबको आना है पेज नंबर 94 पर। पेज नंबर जब आप 94 पर आओगे तो आपको ये जो आपका टर्म दिखा है फॉर द मोर इंफॉर्मेशन, इस पूरे को आपको कट कर लेना है। इसको सिलेबस से रिड्यूस कर दिया गया है। देन आपको 94 के बाद आना है 96 पर। 94 के बाद आपको जाना है 96 पर। 96 के फुल पेज को, ये 96 का फुल पेज है, फुल पेज आपको कट कर लेना है। 96 के फुल पेज को हटा दिया गया है। उसके बाद जैसे ही आप 97 पे आओगे तो एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि 97 से लेकर, याद रखना 97 से लेके 108 ये पूरे पेज को, पूरे पेज को डिलीट कर दिया गया है। ओके, पूरा पेज आपके सिलेबस से रिड्यूस हो चुका है। देन आपको नेक्स्ट पार्ट पे जाना है 111, उसके बाद आपको जाना है 111 पेज पे।
111 पेज पे आप आओगे तो आपको दिख रहा है प्रॉब्लम सेट फोर बी। ये जो प्रॉब्लम सेट फोर बी है, ये पूरा का पूरा प्रॉब्लम सेट फोर बी इसे कट किया गया है। कौन सा प्रॉब्लम सेट से आपको पढ़ना है? फोर ए पढ़ना है जो इसके पहले है। तो फोर बी को पूरा का पूरा syllabus से क्या कर दिया गया है बच्चों? कट कर दिया गया है। Okay, problem set four B को। देन ये फोर बी इलेवन और ट्वेल्व पे है, तो दोनों का ये जो फुल पेज है, इलेवन का भी और ट्वेल्व का भी जो फुल पेज है वो आपको कट कर लेना है। ये दोनों फोर बी के अं-, अंदर आते हैं तो दोनों क्या हो जाएगा, कट हो जाएगा। देन आपको डायरेक्टली आपको देखना है कि इसके बाद प्रोबेबिलिटी है, इसके बाद प्रोबेबिलिटी है, प्रोबेबिलिटी पूरा का पूरा लेसन आएगा, कोई रिडक्शन नहीं हुआ है इस लेसन में, तो आपको प्रोबेबिलिटी पे फुल फोकस करना है, वो पूरा का पूरा आएगा, कुछ भी कटा नहीं है। देन आपको नेक्स्ट पार्ट पे आना है स्टेटिस्टिक्स पे। स्टेटिस्टिक्स के पेज नंबर आप पेज नंबर पे आना है आपको डायरेक्ट पेज नंबर 132। कौन से पेज नंबर पे आना है? 132 पेज नंबर पे सब लोग चलते हैं हम लोग, पेज नंबर 132 पे। जब आप 132 पे आओगे तो ये मेथड दिखेगा आपको स्टेटिस्टिक्स का, और ये मेथड का नाम है अज्यूम्ड मीन मेथड। ये अज्यूम्ड मीन मेथड, ये पूरा मेथड ही आपको ओमिट करना है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी क्या हो जाएंगे, ओमिट हो जाएंगे। ओके, तो ये अज्यूम्ड मीन मेथड को आपको एलिमिनेट कर देना है, ये मेथड नहीं आने वाला है। देन आपको आगे चलना है, 132 पेज हो गया। देन आपको 133 पेज भी पूरा एलिमिनेट कर देना है, फुल पेज। ठीक है, 133 का फुल पेज क्या है, एलिमिनेट है। देन आपको नेक्स्ट पार्ट पे चलना है, 33 के बाद 134, ये जो 134 का पेज है वो उसको भी क्या करना है आपको, एलिमिनेट कर लेना है। 135 भी, 134, 135 में जो आपको दिख रहा है ना स्टेप डेविएशन मेथड, ये मेथड को भी आपके syllabus से क्या कर लिया है उन लोगों ने, डिलीट कर दिया है। सो 135 में जो स्टेप डेविएशन मेथड है इसको भी क्या किया है उन लोगों ने, यहाँ से डिलीट कर दिया है, जो आपके syllabus में नहीं आएगा। देन 137, 136, 136 फुल पेज आपको क्या करना है, डिलीट कर देना है इसको यहाँ से। और साथ में 137 का फुल पेज भी क्या है आपके लिए रिमूव किया गया है यहाँ से। तो आपको पूरी चीज़ जो देखनी है वो 133 से लेके 133 से लेके 137, इन सब का फुल पेज, फुल पेज आपको नहीं पढ़ना है। देन आपको आना है पेज नंबर 138 पे।
आप जब 138 पे आओगे तो कौन कौन से क्वेश्चन आपको नहीं पढ़ने हैं, वो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू आपको नहीं करना है, क्वेश्चन नंबर फोर नहीं करना है और क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स नहीं करना है। सिर्फ कौन कौन से क्वेश्चन आपको करने हैं, क्वेश्चन नंबर वन करना है और थ्री करना है। तो आपको वन और थ्री ये दोनों क्वेश्चन करने हैं, टू फोर सिक्स ये दोनों क्वेश्चन नहीं करने हैं। तो आपको ये चीज़ देखना है कि वन और थ्री क्यों करना है, क्योंकि वो डायरेक्ट मेथड पे है, और टू फोर सिक्स क्यों नहीं, क्यों नहीं करना है, क्योंकि वो अज्यूम्ड मीन और स्टेप डेविएशन मेथड पर बेस्ड है। ओके, फिर डायरेक्टली आपको आना है पाई डायग्राम पे। पाई डायग्राम स्टार्ट कहाँ से होता है, 159 से। तो हम लोग 159 पे चलते हैं डायरेक्टली। सब लोग 159 पे आ जाओ आप लोग। तो देखिए आप ये पाई डायग्राम आ गया 159 पेज नंबर। तो इस 159 पेज नंबर जो पाई डायग्राम है इसमें रीडिंग दी पाई डायग्राम ये वाले पोर्शन को आपको एलिमिनेट करना है। तो पाई डायग्राम में दो पार्ट होता है, एक रीडिंग का होता है, दूसरा ड्राइंग का होता है। तो जो हम लोग ड्रॉ करते हैं ना, पाई डायग्राम बनाते हैं, वो वाला पोर्शन आएगा, लेकिन रीडिंग दी पाई डायग्राम वो नहीं आएगा। तो इसका जो पेज है ना, ये रीडिंग वाला, इस फुल पेज को आपको क्या करना है, आपको फुल पेज को क्या करना है, एलिमिनेट कर लेना है। ये पेज इसमें नहीं आने वाला है, पेज नंबर 159, ठीक है। और इससे रिलेटेड टर्म भी नहीं आने वाले। कौन कौन से टर्म नहीं आने वाले उसको हम लोग देखते हैं। फिर आपको पेज नंबर 160 दिखेगा, ये 160 का फुल पेज भी आपको क्या करना है, एलिमिनेट कर लेना है, इसे ओमिट करना है 160। देन आपको नेक्स्ट पेज मिलेगा। नेक्स्ट पेज पे ये कौन सा पेज है मालूम है, पेज नंबर है 161। इस पेज नंबर 161 में आपको सबसे ऊपर आप जाओगे तो ये आ, पार्ट फोर दिखेगा। ये पार्ट फोर इसके पहले वाले क्वेश्चन का है, तो इसे आपको क्या करना है, एलिमिनेट कर लेना है, कट करना है। देन आपको 161 के बाद डायरेक्टली आना है 164 पे। कौन से पार्ट पे आना है, आपको आना है 164 पे। तो ये आपको दिख रहा है पेज नंबर, ये आपका पेज नंबर है 164। अब इसमें कौन कौन सा पार्ट कट करना है वो आप देखो। यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर आपको दिखेगा ना, क्वेश्चन नंबर आपको दिख रहा है फाइव एंड सिक्स, यस। तो इसमें जो क्वेश्चन नंबर दिख रहा है फाइव, इसको भी नहीं करना है और क्वेश्चन नंबर सिक्स को भी नहीं करना है, क्योंकि ये दोनों क्वेश्चन आपको रीडिंग द पाई डायग्राम से रिलेटेड है, इसलिए इन दोनों क्वेश्चन को इसमें नहीं करना है, आपको इन दोनों को डिलीट करना है। ओके, तो 164 के बाद आपको आना है 165 पे। 165 पे आपको कुछ क्वेश्चन दिख रहा है। ये पेज नंबर कौन सा है, पेज नंबर है, ये आपका पेज नंबर है 165।
और इसमें दूसरा वाला क्वेश्चन जो है इसे कट कर लेना है, ये वाला क्वेश्चन। उसके बाद आपको जो चौथा क्वेश्चन है ये भी क्या करना है, यहाँ पे कट कर लेना है। उसके आगे हम लोग चलते हैं 165 के बाद नेक्स्ट पेज पे हम लोग आते हैं। 165 के बाद आपको आना है डायरेक्टली 167 पे। ये आपका पेज है 167। तो चलो 167 पे हम लोग आते हैं। 167 पे जो पार्ट आपको कट करना है, हाँ सिर्फ एक ही क्वेश्चन है यहाँ पे, और वो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, क्योंकि ये रीडिंग दी पाई डायग्राम पे है तो इसको भी यहाँ से क्या करना है, कट कर लेना है। देन उसके बाद आपको आना है नेक्स्ट पार्ट पे, पेज नंबर 167 के बाद है नेक्स्ट पेज नंबर, ये पेज नंबर है 168, और इस पेज नंबर 168 पे आपको 16 क्वेश्चन कट करना है, 16 क्वेश्चन कट करना है। तो ये आपका जो फुल syllabus था, फुल अलजेब्रा का पार्ट था, वो हम लोगों ने कवर किया। ज्योमेट्री जो है आपको ज्योमेट्री वो नेक्स्ट वीडियो में दिखेगी, कौन-कौन से पार्ट इसमें से एलिमिनेट होने वाले हैं। तो हालांकि कुछ पार्ट इन लोगों ने जो डिलीट किए, अगर आप वो पढ़ लोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा, लेकिन syllabus से ये चीज़ें बोर्ड एग्जाम में इतनी चीज़ें नहीं आने वाली हैं। So thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप।